हेलो अस्सलाम वालेकुम। आज इस tutorial के अंदर हम लोग स्टार्ट करने जाएंगे कि how we can do action listener on buttons और on images in Android Studio. Android Studio बहुत ज़बरदस्त एक सॉफ्टवेयर है जिसके तहत हम Android एप्लीकेशन डेवलपमेंट करते हैं। उसके अंदर जब हम बटन्स बनाते हैं तो बटन्स के ऊपर जब मैं क्लिक करूँ तो उसके नतीजे में कोई इवेंट परफॉर्म होता है। ये इवेंट लिसनर्स कहलाते हैं या एक्शन लिसनर्स कहलाते हैं। ये इवेंट एक्शन लिसनर्स हम किस तरीके से इस्तेमाल कर सकते हैं Android Studio के अंदर, साथ साथ Image के ऊपर मैं किस तरीके से क्लिक करूँ तो उसके ऊपर भी सेम तरीके से एक्शन परफॉर्म हो। दोनों को करने का तरीकाकार बिल्कुल सेम है और मैं इस छोटे से tutorial के अंदर आपको ये शो करूंगा कि हम ये चीज़ किस तरीके से कर सकते हैं। मेरा नाम Dr. Zeeshan Bhatti है। अगर इस चैनल पे पहली दफ़ा आने का इत्तफाक हुआ है और साथ साथ आपको Android पढ़ने का शौक है तो इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें ताकि Android से रिलेटेड अभी आगे और बहुत सारे कोडिंग के ट्यूटोरियल्स मैं इस पर रेगुलरली पोस्ट करता रहूँगा और आप उसको फॉलो करते रहोगे। इस तरह से साथ साथ हम Android सीखते भी रहेंगे। क्या ख्याल है? ठीक है, तो let's begin. आ जाते हैं सिंपल एक्टिविटी के अंदर। सिंपल सा एक मैंने प्रोजेक्ट बनाया हुआ है, कंस्ट्रेंट लेआउट है, बाकी इसके अंदर कुछ भी नहीं है। What I do is कि मैं इसके ऊपर सबसे पहले टेक्स्ट फील्ड ड्रॉप कर देते हैं। इस टेक्स्ट फील्ड को हमने बड़ा कर दिया, यहाँ पे नाम दे दिया B U double T N button click L I S T E button click event कर लेते हैं। ठीक है जनाब, button click E V E N T event हो गया मेरे पास, प्रेस एंटर, ये मेरे पास इवेंट आ गया। इसका जब हम कोड चेंज कर लेते हैं, साइज फॉर एग्जांपल मैं इसकी कर देता हूँ ट्वेंटी एस पी ताकि साइज थोड़ी हमारे पास इसकी बड़ी हो जाए। इसको थोड़ा सा हमने बड़ा कर दिया। I think you can even increase this, तो इसको मैं फोर्टी एस पी कर देते हैं फ़िलहाल ताकि थोड़ा सा बड़ा मेरे पास एक इवेंट से क्रिएट हो जाए। Okay, once this is done, फिर इसकी हमें क्या करना है, कंस्ट्रेंट अप्लाई करना है, because every object that is inside constraint layout उसका कंस्ट्रेंट करना बहुत लाजमी है। तो कंस्ट्रेंट क्विकली करने का तरीका कार ये कि आप इस बटन पे क्लिक करो, हॉरिजॉन्टल पे क्लिक करो तो ऑटोमेटिकली ये हॉरिजॉन्टली कंस्ट्रेंट कर देगा। और यहीं पे रहते हुए थोड़ा सा ऊपर करते हुए मैं इसको ब्लू बटन पे क्लिक कर दूंगा तो ये ऊपर से कंस्ट्रेंट कर देगा। This means कि अब ऊपर से 57 पिक्सल्स के गैप के बाद ये शो होगा, no matter what your screen size is. ठीक है, अब आ जाते हैं बटन्स के ऊपर। तो पहले मैंने एक बटन यहाँ पे बता दिया, इसको उठा के मैंने आ, थोड़ा सा उप्स, आ, इसकी साइज हम थोड़ी बड़ी कर देते हैं। इस बटन के ऊपर नाम दे दिया फॉर एग्जांपल बटन, उप्स, इसको हम साइज पे दे देते हैं बटन वन। ठीक है, और ऊपर जो नेम होगा इसका मैं दे देता हूँ बटन बी टी एन वन कर दिया। ओके, रिफैक्टर कर दो, यस। तो बटन वन हमने कर दिया, यहाँ पे बटन आ गया। इसका टेक्स्ट आप चेंज करना चाहें तो बटन को टेक्स्ट भी चेंज कर सकते हैं। फॉर एग्जाम्पल यहाँ पे मैं आके इसका दे देता हूँ ट्वेंटी फाइव एस पी, तो ये ट्वेंटी फाइव एस पी से बटन वन हमारे पास बन गया। इसी तरीके से आप इस बटन को कॉपी भी कर सकते हैं। दूसरा बटन भी मैं यहाँ पे ला के रख सकता हूँ तो वो भी मैं कर देता हूँ। फॉर एग्जाम्पल दूसरा बटन भी यहाँ पे आ गया, इसका भी हम कर देते हैं twenty five S P text size and let's just come up here, और इसको हम कर देते हैं बटन टू हो जाओ, और यहाँ पे हम नाम दे देंगे बटन टू इसका। ठीक है, तो ये दो बटन हमारे पास आ गए। यस, रिफैक्टर कर दो, सिंपल एज that. इनकी हाइट एंड विड्थ आप कंट्रोल कर सकते हो कि दोनों की, फॉर एग्जांपल अगर इसकी मैंने 250 डीपी कर दी, now this basically इसकी प्रॉपर्टीज है कि 250 डीपी और 60 हम इसकी हाइट कर देते हैं डिस्प्ले पिक्सल्स के अंदर, ठीक है। तो यहाँ से ऑब्जेक्ट की हाइट एंड विड्थ सेट की, तो अब मैं इसको भी इतनी कर दूंगा कि यार इसकी भी जो है 250 डीपी कर दो, ठीक है, और इसकी जो हाइट होगी उसको भी आप जनाब 60 डीपी कर दो। तो अब इससे क्या होगा कि दोनों बटन्स मेरे एक जितने हो गए। तो you can control the height and width of each object from here as well. तो ये दो चीज़ें हमारे पास यहाँ पे बड़ी आराम से बन गई, ठीक है। इसी तरीके से आप टेक्स्ट व्यू भी यहाँ पे ड्रॉप कर सकते हो, इमेज भी, जो भी कंपोनेंट्स आपके पास बने हुए हैं सेम तरीके का आ रहे हैं, ओके। अब मुझे इसके ऊपर इवेंट लगाना है, ठीक है। मैंने क्लिक ऑन दिस बटन तो मुझे कोई इवेंट परफॉर्म करना है। इवेंट परफॉर्म करने के लिए हम आ जाते हैं इसके कोड के अंदर। कोड में आया मीन्स डॉट जावा फाइल के अंदर आया, डॉट जावा के अंदर एक ऑन क्रिएट करके हमारे पास फाइल बनी हुई है। इस फाइल के अंदर हम भाईजान आ जाएंगे, ठीक है। इस फाइल के अंदर आने के बाद आपने क्या लिखना है, आपने लिखना है बटन, ठीक है। अब आइडिया ये है कि ये मेरी जावा की फाइल है और जो बटन मैंने बनाया वो एक्सएमएल के अंदर बनाया, तो मुझे बेसिकली जावा में से एक्सएमएल वाले बटन को रीड करना है और फिर इसको ऊपर प्रोसेस करना है। तो पहले हमने जावा के अंदर रीड करने के लिए मुझे बटन क्लास बनाई, मैंने नाम दे दिया button one is equals to find करो, एक मेथड होगा आर डॉट आई डी से डॉट जिसका नाम होगा बटन वन, जो मैंने एक्सएमएल में बनाया था वो चीज़। तो ये मेथड हम यूज़ करेंगे फाइंड व्यू बाय आईडी का। इसका मतलब ये है कि भाई फाइंड करके आओ एक आईडी के नाम से एक ऑब्जेक्ट होगा जिसका नाम होगा बटन वन, वो ऑब्जेक्ट मुझे ढूंढ के लाओ और उस बटन वन को यहाँ पे असाइन कर दो, ठीक है। ये खुद ही जाएगा, आर फॉर रूट है, रूट में से जाके जो बटन वन एक्सएमएल में बनाया वो ढूंढ के लेकर आ जाएगा। इसके बाद हम क्या करेंगे, हमने कहा बटन वन में जाओ, डॉट लगाओ। अब इसके इवेंट लगाने के लिए हम लिखते हैं सेट ऑन, और सेट ऑन लिखेंगे तो onclicklistener आपके पास ऊपर ऊपर पहला पहला ऑप्शन आ गया। जैसे ये चीज़ आ जाएगी इस पर क्लिक कर दिया या एंटर प्रेस कर दिया तो set onclicklistener लिखा हुआ आ गया, बस कहानी खलास। अब ये मेथड करेगा कि onclicklistener लगाएगा, लिसनर लगाएगा मींस लिसन करेगा कि जब इस बटन पे क्लिक करूं तो उसके नतीजे में क्या एक्शन परफॉर्म हो। तो उसके नतीजे में क्या हो, हम न्यू लिखेंगे इसके आर्ग्यूमेंट के अंदर, और एक और टॉप पे मेथड आ गया view on click listener. View on click listener means जो व्यू के अंदर हमें onclicklistener का इवेंट ड्राइव करके बताओ क्या करना है। व्यू मींस जो एक्टिविटी का हमारा व्यू है। तो ये रन टाइम पे अनोनिमस एक क्लास क्रिएट हुई और उसका कोड आ गया। मैंने सिर्फ न्यू लिखा था, view on click listener help में आ गया, मैंने एंटर प्रेस किया, सारा कोड खुद ही लिखा हुआ आ गया। बस अब जो चीज यहाँ पे आप लिखोगे वो बेसिकली एग्जीक्यूट हो जाएगी। तो अब हम क्या करते हैं, इसके अंदर सिंपली से एक मैसेज प्रिंट करा देते हैं। मैसेज प्रिंट कराने के लिए हम लिखेंगे भाई टोस्ट पे आ जाओ, डॉट एक मेथड है हमारे पास मेक टोस्ट का, इसके अंदर हम आर्ग्यूमेंट दे देते हैं दिस, और मैं मैसेज में दे देता हूँ B U double T N button one C L I C K E D clicked, ठीक है, बटन वन क्लिक कर दिया और फिर कॉमा हम दे देंगे T O S T toast dot length long, ठीक है। इसके बाद फिर हम कर देंगे इसको शो, शो करा दिया। Now this is a simple method that allows us to create a context application, जिसके तहत आप इसको, uh, एक सिंपल अलर्ट मैसेज क्रिएट कर देता है, ठीक है। करंट कॉन्टेक्स्ट के अंदर आपकी टोस्ट मैसेज बेसिकली जैसे जावास्क्रिप्ट में अलर्ट यूज करते हैं, यहाँ का मतलब ये कि जावा का कोड है जो अलर्ट बॉक्स एक जनरेट कर देगा यहाँ पे। Now why there is an error here, disable hint method show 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 show, क्यों पे क्यों एरर आ रहा है? Toast dot length make this, and if I press alt enter, uh, extract string put arguments in a separate line.
Toast dot length long clicked button this, अच्छा दिस की जगह पे let me write get application context and now error is remove. ठीक है, तो समटाइम्स दिस भी काम करता है, समटाइम्स यहाँ पे हम गेट एप्लीकेशन कॉन्टेक्स्ट का एक मेथड यूज करते हैं। As soon as I write get application context को दिया जाता है, इसका मतलब ये कि करंट एप्लीकेशन जो कि जावा की जबान में दिस को रेफर करता है, दिस मीन्स मेरी करंट एप्लीकेशन को रेफर करो। आई थिंक शायद दिस डिप्रिशिएट हो गया, नाउ गेट एप्लीकेशन कॉन्टेक्स्ट आ गया, so we better use get application context. ये यूज किया, now that should be okie dokie. Okay, अब अगेन इसका मतलब ये कि टोस्ट एक अलर्ट मैसेज जनरेट करेगा, टोस्ट डॉट लेंथ मींस उसकी टाइमिंग कितनी देर तक आपको मैसेज नजर आए, और डॉट शो लगा दिया, तो डॉट शो से बेसिकली वो मैसेज आपको उतनी देर तक के लिए नजर आ रहा होगा। So let me just stop this and terminate कर देते हैं इसको, and let me re hit this message and button one clicked हमारे पास आ गया। ठीक है, सो बटन वन क्लिक आ गया and you can see this काफी देर तक ये मैसेज रह रहा है, बटन वन क्लिक हो गया, एज सिंपल एज दैट। इसी तरीके से अब हम बटन टू पे आ जाते हैं। Let me show this whole process again with button two. So for example if I go inside button B T N two is equals to find view by I D कर दो, R dot I D dot oops I D dot हमारे पास एक होगा बटन टू करके, उसको ढूंढो। ठीक है, जब बटन टू आपको मिल जाए तो क्या करो, अब इस कोड के नीचे आ जाओ, वो तो बटन वन का कोड था, बटन टू डॉट, अब हम क्या लिखेंगे, सेट OnClicklistener की हेल्प खुद ही आ गई। टॉप पे पहले एंटर प्रेस किया, आर्ग्यूमेंट्स में गए, यहाँ पे लिखेंगे न्यू, न्यू लिख के स्पेस किया, व्यू OnClicklistener खुद ही आ गया। एंड्रॉइड की टिप ये है, अगर आप एंड्रॉइड पे काम कर रहे हैं और आपको टूल टिप्स नहीं आ रही, मतलब आप कुछ कोड गलत लिख रहे हो। ठीक है, अगर ये टिप्स नजर नहीं आती मुझे, इसका मतलब मैं कोडिंग में कोई गलत कर रहा हूँ, एंड्रॉइड को पता नहीं चल रहा मैं क्या कर रहा हूँ। अगर एंड्रॉइड आपको टूल टिप्स दे रहा है, इसका मतलब नाइन्टी परसेंट चांसेस आपका कोड सही जा रहा है। ठीक है, तो मैंने एंटर प्रेस कर दिया, बाकी की तीनों लाइनें चारों लाइनें खुद ब खुद लिखी हुई आ गई। दैट्स इट। ये आपको OnClicklistener के ऊपर करना है। अब इसके अंदर क्या करना है, मैंने वापस वही टोस्ट को किया, डॉट किया, इसको कहा भाई मेक टेक्स्ट करो। मेक टेक्स्ट में क्या करूं, गेट एप्लीकेशन कॉन्टेक्स्ट उठाओ, करंट एप्लीकेशन के अंदर दिखाओ, मैसेज में आ जाएंगे B U double T N button two C L I C K E D clicked और dot T O S T toast dot length, इसको अभी मैं dot T O S T toast dot length short कर लेते हैं ताकि दोनों को नजर आ जाए। डॉट शो मेथड कॉल करा दिया कि भाई जैसे ही मैं इस पर कॉल करूं तो तुम शो हो जाओ। Once this change is done, now let me click on apply changes on this button here. तो अगर चेंजेस मेरी सक्सेसफुली अप्लाई हो गई, if I come inside simulator, button two पे क्लिक किया तो बटन टू क्लिक आ गया हमारे पास। ठीक है, बटन वन पे क्लिक किया तो बटन वन आ गया और ये काफ़ी देर तक आपको नजर आ रहा है, अब जाके गायब हुआ। बटन टू पे गए तो बटन टू क्लिक नजर आया और ये जल्दी से गायब हो गया क्योंकि इसकी जो लेंथ थी हमने शॉर्ट की थी, उसकी लेंथ हमने लॉन्ग की हुई थी। तो ये बटन के ऊपर आ गया। तो बटन पे हमारे पास इवेंट अप्लाई करने का ये बहुत सिंपल सा सादा सा तरीका है। सेट OnClicklistener हम अप्लाई करते हैं, टोस्ट मैसेज से हम छोटा सा अलर्ट मैसेज जनरेट करते हैं। अब यही चीज़ आप इमेज के ऊपर भी कर सकते हो। सो फॉर एग्जाम्पल मेरे पास इमेज आ गई, मैंने इमेज ड्रैग एंड ड्रॉप की, I need to select any particular image. In this case मैं इसी को अवतार को सेलेक्ट कर लेता हूँ, क्लिक ओके किया तो ये मेरे पास इमेज आ गई। What I will know is कि इसको मैं I M G V I E D V नाम दे दिया, ठीक है, रिफैक्टर कर दो, यस। अगेन कंस्ट्रेंट लेआउट में है तो इसको मैं पहले हॉरिजॉन्टली कंस्ट्रेंट कर देते हैं और फिर इसको मैं एक टॉप से वर्टिकली कंस्ट्रेंट कर देता हूँ कि यहाँ से ये वर्टिकली कंस्ट्रेंट हो जाए। अब मुझे इसके ऊपर इवेंट लगाना है, क्या करूँगा मैं, बटन में आ गया। अब क्योंकि पहले हमने बटन ढूंढा था, अब मुझे यहाँ पे image I M A G image V I E W ढूंढनी है, ठीक है। Image व्यू इसीलिए ढूंढनी है क्योंकि वो बटन वहाँ पे Image व्यू है, सिर्फ फ़र्क इतना है। तो यहाँ पे आ गया for example I M G कर देते हैं is equals to find view by I D R dot I D, oops I D dot, अब यहाँ पे आपके पास आ जाएगा क्या चीज़, I am G view, मेरे पास Image आ गई, खलास। तो जो नाम मैं आपने वहाँ पे दिया होगा, ठीक है, जो नाम मैंने यहाँ पे I D के अंदर दिया हुआ है Image का, वही नाम मैं यहाँ पे सर्च करूँगा। लेकिन अभी भी एरर आ रहा है, एरर यही आ रहा है कि ये इसको पता ही नहीं चला Image व्यू है क्या, क्योंकि हमने क्लास इसकी इंपोर्ट नहीं की हुई। Let me show you, if you come here see this, there is no image view here. तो मैं क्या करूँगा, इसी के ऊपर क्लिक करते हुए अल्टर एंटर प्रेस करेंगे, टूल टिप आ गई कि इसको रिजॉल्व करने के लिए क्या करना है, इंपोर्ट क्लास, इंपोर्ट क्लास पे क्लिक किया, now you will note कि there is an image view added here, simple as that, इतना आसान सी कहानी है। तो एरर रिमूव करना भी इतना, लेकिन do make sure आप एरर रिमूव करो, अगर आप एरर रिमूव नहीं करोगे तो कोड आपका नहीं चलेगा, ठीक है। अगर रेड लाइन आ रही है कहीं पे, यहाँ पे रेड नजर आ रही है, रेड बबल नजर आ रहा है, मींस एरर है। एरर रिमूव करने के लिए अल्टर एंटर प्रेस करें, एरर खलास। अब क्या करना है, अब एग्जैक्टली सेम चीज, अब मैं यहाँ पे आ जाऊंगा I am जी, ठीक है, डॉट, फिर set onclicklistener, फिर new view on click listener का कोड खुद ही आ गया, व्यू onclicklistener लगा दिया। फिर मैं टोस्ट पे कर देता हूँ, टोस्ट डॉट मेक टेक्स्ट कर दो, गेट एप्लीकेशन कॉन्टेक्स्ट करो, गेट लिखा एप्लीकेशन कॉन्टेक्स्ट खुद ही आ गया, कॉमा मैं यहाँ पे कह दूंगा image C L I C K T, image clicked हो गई। उसके बाद T, T capital T O S T toast dot length, अब आपके ऊपर है कि आप उसकी जो लेंथ होगी लॉन्ग करें या शॉर्ट करें। फिर ब्रैकेट्स के बाद डॉट शो मेथड मैंने लगा दिया, सेमी कॉलन आ गया, that's it. ठीक है जी। तो इस तरह से आपका बेसिक सेटअप कंप्लीट हो जाएगा। सेम तरीके से आपने Image के ऊपर भी लगा दिया, बटन के ऊपर भी आपने इवेंट्स लगा दी। सो उम्मीद है ये चीज़ यहाँ पे क्लियर हो गई होगी। फिर भी कोई क्वेश्चन, कोई कंफ्यूजन हो तो मुझे इस कमेंट्स में ज़रूर बताइएगा। और अगेन वीडियो यहाँ तक देखिए और अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो भाई अगर Android सीखना है तो सब्सक्राइब तो करना पड़ेगा ना, ताकि आपको पता चले कि यार नहीं और चीज़ें क्या मैं सिखा रहा हूँ, तो इसके बगैर आपको कैसे पता चलेगा। तो सब्सक्राइब करो, बेल आइकॉन पहल करो, ताकि मेरे अब रेगुलर जो ट्यूटोरियल्स आएंगे Android के ऊपर आपको उनके बारे में थोड़ा पता चलता चलता रहे। ठीक है जनाब, तो कमेंट ज़रूर कीजिएगा कि आपको क्या चीज़ समझ में नहीं आई और क्या चीज़ समझ में आई, क्या करना है क्या नहीं करना। बहुत बहुत शुक्रिया, इंशाल्लाह अगली क्लास में मिलते हैं। फ़ी अमानिल्लाह।